जवानों पर आना चाहेंगे। हाल ही में एक बड़ा फैसला कैबिनेट में पुलिस जवानों को लेकर लिया गया था। हालाँकि इसकी अधिसूचना अभी तक नहीं हुई है। फैसले के मुताबिक ये माना जा रहा है कि सब्सिडाइज यात्रा एचआरटीसी बसेस में पुलिस जवानों की बंद की जा रही है और इसमें कई तरह के तर्क भी सरकार, प्रशासन और यहाँ एचआरटीसी प्रबंधन की ओर से दिए गए हैं। लेकिन अब इस फैसले पर पुनः विचार किया जा सकता है। इस बात के संकेत मंत्री हर्षवर्धन चौहान की ओर से दिए गए हैं। दरअसल हालाँकि पहले कैबिनेट ब्रीफिंग में मंत्री हर्षवर्धन की ओर से ही ये जानकारी दी गई थी और उनका ये कहना था कि सब्सिडाइज यात्रा पुलिसकर्मियों की बंद की जाएगी। मासिक वेतन से इनके दो सौ दस रुपये इस यात्रा के लिए काटे जाते हैं, लेकिन आने वाले समय में व्यवस्था बदल जाएगी। ऐसे संकेत अब पहले यहाँ मंत्री हर्षवर्धन ने दिए थे, लेकिन दूसरी बार अब मीडिया से बातचीत करते हुए मंत्री हर्षवर्धन ने कहा है कि पुनः इस पर विचार हो सकता है। कारण ये है कि पुलिस जवान भड़के हुए हैं और नाराजगी व्यक्त कर रहे हैं इस फैसले को लेकर, और सचिवालय में भी कुछ एक पुलिस जवान पहुंचे हैं मंत्रियों से मुलाकात करने के लिए। उन्होंने अपील की है कि ये फैसला वापस लिया जाए, उनके हित में नहीं है। साथ ही साथ मुख्यमंत्री सुक्खू से भी उन्होंने भेंट की है। 24 अगस्त के आसपास अभी कैबिनेट बैठक हो सकती है और ये फैसला वापस लिया जा सकता है। ऐसे संकेत जरूर मंत्री हर्षवर्धन की ओर से दिए गए हैं, लेकिन होता है नहीं होता है उसी दिन पता चल पाएगा, क्योंकि दबाव तो एक तरह से बनाया ही जा रहा है पुलिसकर्मियों की ओर से इस फैसले को वापस लेने के लिए। सब्सिडाइज यात्रा अगर इनकी बंद हो जाएगी तो एक तरह से घाटा इनके लिए वो होगा, असुविधा इनके लिए होगी, क्योंकि ड्यूटी के मकसद से इन्हें कहीं भी जाना पड़ सकता है, तो ऐसे में अपनी जेब इन्हें ढीली करनी होगी। तो कई तरह के तर्क हालाँकि पुलिसकर्मियों ने इस पर दिए हैं और एचआरटीसी प्रबंधन का ये मानना है कि जो पाँच करोड़ का भुगतान पुलिस डिपार्टमेंट से सालाना होता है एचआरटीसी को, उसमें घाटा है, क्योंकि यहाँ खर्चा छत्तीस करोड़ के आसपास का आ जाता है एचआरटीसी प्रबंधन के पास पुलिस जवानों का ही। तो एचआरटीसी प्रबंधन का ये कहना है कि तकरीबन छत्तीस करोड़ तक का खर्चा आ जाता है, जबकि मिलता पुलिस डिपार्टमेंट से पाँच करोड़ ही है। और यहाँ पुलिसकर्मियों का कहना है कि इसमें बहुत सारे जवान ऐसे हैं जो कि बसेस में सफ़र करते भी नहीं हैं, इन्होंने अपनी अपनी पर्सनल व्हीकल्स रख ली हैं, कुछ एक जवान ही सफ़र करते हैं, तो उनके लिए ये सुविधा आगे भी बनकर रहनी चाहिए। खैर क्या कुछ होता है ये आने वाले समय में हम देखने वाले हैं। देखिए, हिमाचल सरकार की ओर से स्टेट सिविल सर्विस अवार्ड को लेकर फैसला ले लिया गया है। पहली बात तो ये कि state civil service award revenue monitoring system को मिलेगा। दूसरी बात, गौरव पुरस्कार और प्रेरणा स्रोत सम्मान तीन तीन अलग लोगों को यहाँ पर दिए जाएंगे। कौन बनेगा करोड़पति, यानी कि केबीसी फेम अरुणोदय को भी इस बार सम्मानित किया जा रहा है। पंद्रह अगस्त के मौके पर ये देहरा में राज्य स्तरीय कार्यक्रम होने जा रहा है। वहीं मुख्यमंत्री सुक्खू अवार्ड से नवाजित करने वाले हैं इन कर्मचारी अधिकारियों को। और दूसरी बात, जो केबीसी फेम अरुणोदय हैं, इन्हें भी उसी दौरान वहां पर सम्मानित किया जाएगा। दरअसल इससे पहले 15 अप्रैल को ये अवार्ड नहीं दिए जा सके थे क्योंकि कोड ऑफ कंडक्ट लगा हुआ था। इस वजह से व्यवस्था इस बार 15 अगस्त को की गई है, यानी कि स्वतंत्रता दिवस वाले दिन ये अवार्ड्स दिए जाएंगे।
एचपीयू की भर्तियों पर अब जवाब देना होगा एचपीयू प्रशासन को ही कोर्ट को। दरअसल बात कुछ ऐसी है कि कोर्ट ने यहाँ पर जवाब मांग लिया है एचपीयू प्रशासन से कि अभी तक गैर शिक्षक भर्ती क्यों नहीं हो पाई है। तकरीबन तीन बार इसके लिए विज्ञापन निकाले गए, भारी भरकम आवेदनों की फीस भी ली गई, लेकिन उसके बाद भर्ती क्यों नहीं हो पाई, ये किस वजह से लैप्स हुई है और अगर लैप्स हुई ही है तो फिर आगे के लिए क्या कदम एचपीयू की ओर से उठाए जाएंगे। तीसरी बात ये कि कितना पैसा यहाँ आवेदकों से वसूल किया गया है, ये सभी जवाब देने होंगे अब एचपी एचपीयू प्रशासन को कोर्ट में, और इसके लिए एक अल्पनामा दायर करना होगा एचपीयू को, जिसमें ये सभी जवाब दिए जाएंगे। पाँच सितंबर तक का वक्त एचपीयू को यहाँ पर दिया गया है। 2020 से लेकर 2022 तक तीन बारी विज्ञापन निकाले गए, 20 अलग अलग कैटेगरीज में ये गैर शिक्षक भर्तियां हैं जो काफ़ी समय से नहीं हो पा रही हैं और आवेदकों की ओर से भी ये शिकायत हो रही थी कि भारी भरकम फीस उनसे वसूल ली गई है आवेदन के नाम पर, लेकिन अगली प्रक्रिया पूरी हो नहीं रही है। और जो अभी वहाँ पर गैर शिक्षक कर्मचारी है, बार बार इस बात को लेकर ऐतराज़ जताते हैं कि अतिरिक्त कार्यभार है उन पर, तो ये भर्तियां होनी चाहिए। फिलहाल इस पूरे मामले में अब हाईकोर्ट ने संज्ञान ले लिया है, जवाब मांगा है एचपीयू से, और एक तरह से भारी ये बात अब एचपीयू पर पड़ने वाली है, जो बार बार यहाँ भर्ती करवाने के लिए विज्ञापन तो जारी किया गया, लेकिन उसके बाद फिर भर्तियां हुई नहीं। और वहीं एचपीयू की ओर से भी इस पूरे मामले को लेकर फैसला होने वाला है फाइनेंस कमेटी की बैठक में। ये अगले सप्ताह ही फाइनेंस कमेटी की बैठक है विश्वविद्यालय में, जिसमें डिसीजन होगा कि क्या जवाब दिया जाना है, आखिरकार क्यों भर्ती नहीं हो पाई, क्या कारण रह रहे हैं, और अगर भर्ती लैप्स हुई भी है तो अगला कदम एचपीयू का क्या रहेगा। यहाँ सीधे तौर पर जवाब देना होगा, उचित जवाब देना होगा। एचपीयू प्रशासन बड़े पंगे में भी नहीं तो यहाँ पर फंस सकता है। देखिए, कर्मचारियों में इंतजार बना हुआ है अपने एरियर और DA को लेकर। 15 अगस्त का दिन जब भी आता है तो इंतजार और ज़्यादा कर्मचारियों में बढ़ जाता है। सचिवालय में चर्चाओं का बाजार इन दिनों काफ़ी ज़्यादा गर्म हो गया है, कई तरह की संभावनाएं जताई जा रही हैं, अटकलें लगाई जा रही हैं। फिलहाल ये कैलकुलेशन का सिलसिला तो कुछ दिन पहले ही वित्त विभाग में शुरू हो गया था कि कितना एरियर दिया जा सकता है और कितना प्रतिशत DA अभी कर्मचारियों को मिल सकता है। 2016 से मिलने वाले एरियर का इंतज़ार यहाँ कर्मचारी कर रहे हैं। 12 फीसदी DA का भुगतान भी अभी बाकी है। तो ऐसे में देखना होगा कि एरियर और DA में से क्या सौगात दी जाती है, क्योंकि himachal pradesh की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, यहाँ की आर्थिक स्थिति किसी से नहीं छिपी है और बार-बार मुख्यमंत्री की ओर से भी यही तर्क दिया जाता है कि himachal pradesh कमज़ोर आर्थिक स्थिति से गुजर रहा है। दूसरी बड़ी बात यह है कि तकरीबन 9000 करोड़ का भुगतान अभी कर्मचारी और पेंशनर्स का बाकी है, तो अभी इंतज़ार और करवाया जाता है या सौगात इसी 15 अगस्त के मौके पर दी जाती है, ये फिलहाल एक दिन छोड़कर यानी कि परसों हमें पता लगने वाला है।
देखिए, जो जिला स्तरीय स्वतंत्रता दिवस कार्यक्रम है, उसके लिए मंत्री शिमला से रवाना हो गए हैं। शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर की ड्यूटी चंबा में लगाई गई है। वहीं उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री राष्ट्रीय ध्वज शिमला में फहराने वाले हैं। इसी तरह से बाकी मंत्रियों की ड्यूटी भी अलग अलग जिलों में लगी है और जल्दी ही वो रवाना होने वाले हैं। हालाँकि कुछ एक रवाना शिमला से हो भी चुके हैं। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू की ओर से कुछ एक बड़े फैसले लिए गए हैं। हाल ही में एक बड़ा ऐलान मुख्यमंत्री ने किया था कि अब अफसरों के बजाय ये मंत्रियों के साथ डायरेक्ट मीटिंग मंडे को करेंगे। पिछले कल भी हुई और कृषि विभाग और पर्यटन विभाग को लेकर कुछ एक बड़े निर्णय सामने आए हैं। सबसे पहले जानकारी पशुपालकों से जुड़ी दे देते हैं। दरअसल देसी गाय और भैंस की खरीद के लिए राज्य सरकार अपनी ओर से किसानों की आर्थिक मदद करने वाली है। इस आर्थिक मदद को बढ़ाया जाएगा। हालाँकि ये आर्थिक मदद तो पहले भी की जाती थी, लेकिन अब इसे बढ़ाने का फैसला यहाँ पर राज्य सरकार की ओर से लिया गया है। दूसरी बात पर्यटन विभाग को लेकर करना चाहेंगे, इसमें भी क्योंकि एक बड़ा डिसीजन हुआ है। कांगड़ा के गग्गल एयरपोर्ट विस्तार के मामले में सरकार अब निर्णायक स्थिति में है और जल्द से जल्द इसमें भी अब आ, हमें एक तेज़ गति देखने के लिए मिल सकती है। हालाँकि टूरिज़्म को लेकर और भी बड़े निर्णय हुए हैं कि कैसे पर्यटकों को आकर्षित किया जा सके हिमाचल की ओर। अभी मानसून चल रहा है, जगह जगह तबाही हो रही है, जिस वजह से पर्यटकों की तादाद कम हो गई है। तो क्या ऐसी गतिविधियाँ शुरू की जा सकती है, कौन से पैकेजेस में ऐसी विशेष छूट दी जा सकती है जिसके बाद पर्यटकों की तादाद यहाँ बढ़ सके, रेवेन्यू पर भी क्योंकि इसका असर होता है और himachal pradesh में 50 परसेंट तादाद ऐसी भी है जो पर्यटन पर ही निर्भर करती है। तो इसी वजह से इस महकमे को लेकर भी मीटिंग हुई है और कुछ एक निर्णय लिए गए हैं। गग्गल एयरपोर्ट के विस्तारीकरण को लेकर भी इसमें बारीकी से चर्चा की गई है। देखिए, आईएएस में भी यहाँ तबादले किए गए हैं, आईएएस ऑफिसर्स के भी तबादले हुए हैं। राज्य सरकार के तीन सीनियर आईएएस अधिकारी डेपुटेशन पर जा रहे हैं। डीआर अमनदीप गर्ग भारत सरकार में जाएँगे, जबकि प्रियतु मंडल कोलकाता जा रहे हैं। मनीष गर्ग भारत निर्वाचन आयोग में नियुक्त हुए हैं। दिल्ली से उन्नीस सौ तिरानवे बैच के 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 पंत हिमाचल लौट रहे हैं, इसलिए मुख्यमंत्री को प्रशासनिक सचिवों के स्तर पर भी फेरबदल करना होगा। इस सूची में कुछ विभाग अध्यक्षों और जिलाधीशों के नाम भी हैं। राज्य सरकार को 27 अगस्त से शुरू हो रहे मानसून सत्र से पहले ये बदलाव करने होंगे। ये भी जरूरी है क्योंकि ठीक उससे पहले 24 अगस्त को कैबिनेट की बैठक भी रख ली गई है, जैसा कि एक चीज़ हम बार बार दोहरा रहे हैं। अब पोस्ट कोड्स पर आना चाहेंगे। देखिए, केवल यहाँ पहले 21 पोस्ट कोड्स को लेकर जानकारी सामने आ रही थी, लेकिन 21 नहीं, ये टोटल 22 पोस्ट कोड्स हैं। एक इसमें पोस्ट कोड मिसिंग हो गया था, जिस बारे में अब पता चल पाया है। ये सस्पेंस डिस्पेंसर का पोस्ट कोड था, नौ सौ सतासठ ये पोस्ट कोड है। जेल विभाग की भर्ती है, 11 पद इसमें भरे जाने थे। दरअसल बाकी के तीन पोस्ट कोड्स के साथ लोक सेवा आयोग को कार्मिक विभाग ने इस पोस्ट कोड की फाइल भी भेज दी थी। अभी भी ये पोस्ट कोड लोक सेवा आयोग के पास ही है, यानी कि पोस्ट कोड नौ सौ सतासठ का जिम्मा लोक सेवा आयोग के पास ही है और अभी राज्य चयन आयोग को ये नहीं दिया गया है, जिसका मतलब ये समझा जाए कि लोक सेवा आयोग ही ये भर्ती करेगा। अगली बात, यहाँ ब्यौरा सामने ये आया था कि 21 पोस्ट कोड्स यहाँ राज्य चयन आयोग को सरकार की ओर से भेज दिए गए हैं। यानी कि चिट्ठी में 21 पोस्ट कोड्स का नाम मेंशन किया गया था, 21 पोस्ट कोड्स की संख्या मेंशन की गई थी, लेकिन 21 नहीं केवल 20 पोस्ट कोड्स को लेकर ही चिट्ठी राज्य चयन आयोग के पास गई है राज्य सरकार की ओर से। दरअसल इसमें एक पोस्ट कोड कैंसिल कर दिया गया है। ये सेक्रेटरी पद भरा जाना था कोऑपरेटिव सोसाइटी के लिए जिला किन्नौर में, लेकिन विभाग की ओर से ही ये पोस्ट कोड कैंसिल कर दिया गया है। तो इस वजह से 21 नहीं बल्कि 20 पोस्ट कोड्स को लेकर ही चिट्ठी गई है राज्य चयन आयोग के पास सरकार की ओर से। अब बात यहाँ पोस्ट कोड 817 को लेकर भी करना चाहेंगे। थोड़ा सा इंतजार इन अभ्यर्थियों को और करना होगा क्योंकि राज्य चयन आयोग ने 10 दिन का समय और मांगा है रिकमेंडेशन भेजने के लिए। संबंधित विभागों को डॉक्यूमेंट्स के साथ ही रिकमेंडेशन भी जानी है, तो जिस वजह से 10 दिन का समय और ज़्यादा लग जाएगा। तो पोस्ट कोड 817 के अभ्यर्थियों को थोड़ा सा इंतजार और करना होगा।